वेलकम बेक अब्रिवन, वेलकम टू सर्विसे स्टड़ी, यूपी PCS की टेस्ट सेरी चल लई थी, 63 टेस्ट कम्प्रीट हो गए थे, यह है टेस्ट नंबर 64, इस टेस्ट में फोकस करने वाले हैं, जोग्रफी के प्रश्णों पर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, 12 से टीन से देखें बड़ा-लाचा दर्रह अप्राठ पर्देiamente और तुझू दर्रह का संबने मनिपुर राजय से हैं, तो देखें तुझू दर्रह अप्रमा प जहा पूशने का है, जोग्रे प Snakberry पाराठ था है इस जोग्रेका दारा आत醉ट से हैं,臍वर से आयम्हाची खाज़ेक हैं इसको कोश्चन नमबर टू पर आ जाईए नमलगित कत्मों पर विचार करें तो स्टेट्मेंट है यहां पर बताने कि इनमें से कौन सा करेक्ट है भारत का मानक समय इलहबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरने वाली साड़े बायासी डिगरी पूर्वे देशांतर को माना गया है साड़े बायासी डिगरी पूर्वे देशांतर पांच राज्यों जो हैं उत्तर प्रदेश, मद्द प्रदेश, 36 गड़, उडिशा और आंधर प्रदेश से होकर गुजरती है करेक्ट है दोनों के दोनों जाने ग्रेनाइट और नीज से निर्मित प्राचीनतम संरचना है अर्कियन करम की चट्टानों में जीवास्म पाये जाते हैं हिमालय परवतिय छेत्र की जड़ों में अर्कियन संरचना मिलती है यह most important है जोग्रफी के अंदर बहुत पूछते हैं इनको अर्कियन करम की चट् अर्कियन करम की चट्टाने धात्विक और एधात्विक खनज संसादनों के भंडार की दरश्टी से अत्यंत महत्वपूर्ण संरचना है परन्तु गहराई में नीचे की पड़तों में चले जाने के कारण आर्थिक दरश्टी से इनका दोहन कठिन है कुश्चन नंबर 4 पर पर विचार करें तो स्टेट्मेंट है हां पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा अर्कियन संरचना में भौतेक एवं रासाइनिक परिवर्दन और अपर्दन के द्वारा प्राप्त अब सादों के निक्षेपण से धारबाड संरचना का विकास हुआ है धारबाड जिवास्म रहित हैं और कायांतरित अवसादी चट्टाने हैं दोनों के दोनों स्टेट्मेंट करेक्ट हैं sortir is अन्ब हिमाले की लदाख में, जासकर में, गड़बाल और कुमायू स्रणी में भी पाई जाती हैं, धारबाड क्रम की चट्टानों में धात्विक खनीजों का आभाब रहता है। हिमाले की लदाख, जासकर, गड़बाल वे, कुमायू स्रेडी में भी धारबाड क्रम की चट्टाने पाई जाती हैं। काथिक द्रश्टी से कम महत्वपून हैं और कुडपा, क्रम की चट्टाने, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, एस्वेस्टस और संग्मर्कमर्क की चट्टानों के लिए प्रशिद्ध हैं। कौन सा वाला करेक्ट है, इसमें, दोनों के दोनों करेक्ट हैं, तो इसका अंसर है, ओप्शन नमबर C. तो देखे, धारबाड और अर्कियन सनरचना में अपर्दन और भौतिक राशानिक परिवर्तन से प्राप्त अपसादों के निक्षेपन के द्वारा कुडपा सनरचना का विकास हुआ है, इसमें चूना पत्थर का जो है, वो सरवादिक भंडार है, किसमें? धारबाड में चले आजाईए, question number 7 पर आजाईए, गोडबाना सनरचना का संबंद दामोदर, महानदी, गोदाबरी, सोन और नर्मदा नदी वेशन से है, कोईले के लिए गोडबाना करम की चट्टाने परशिद हैं, देखिए तो पता ही होगा आपको कोईले के लिए गोडबाना करम की चट्टाने, जीवास्मयुक्त, अपसादी चट्टाने, कोईले के भंडार के लिए की दरश्टी से परसिद हैं, और गोडबाना सनरचना का संबंद दामोदर, महानदी, गोदाबरी, सोन और नर्मदा नदी वेशन से हैं, इसलिए प्रायदी पे पठार का पूर्वी छेत कोईला भंडार की दरश्टी से सबसे जादे महतपूंट छेतर है, कोश्या नमबर एट पर आजाईए, इस प्राशन को पूछा थमरेल पर, नम्रकित में से कौन सी चट्टान करम भारत में सबसे नवीनतम है, कुडपा विंद धारबाड या गोंडवाना में सबसे नवीन पर आजाईए, दो स्टेटमेंट हैं हाँ पर, इनमें से कौन सा करेक्ट है बताना आपको, मायोसीन काल में लगू हिमाले की उत्पत्ती होई, और प्लायोसीन काल में शिवालेक हिमाले की उत्पत्ती होई, जो हिमाले की नवीनतम परवत स्रंखलाओ में से एक है, कौन सा क आजाईए, नैन डिग्री चैनल न만 कित्मा से किसे अलग करता है ? यह important है question, 9 डिग्री चैनल किसे अलग करता है, एक बहुत पूछते हैं, 10 डिग्री चैनल, वो सब को पताऊज़ा, अंडमान और निकोबार को अलग करता है, तो देखे 9 डिग्री चैनल में मिनिकोय बे लक्षदीव को पर्थक करता है 9 डिग्री चैनल मिनिकोय बे लक्षदीव को पर्थक करता है माल दीव में मिनिकोय को 8 डिग्री चैनल पर्थक करता है और 10 degree channel किसको प्रधक करता है अंड़मार और निकोबार द्वीब को question number 11 है पुदुचेरी का छेत्र नम्लकित में से किन राज्यों में विभाजित है यहीं भी important है question तो पुदुचेरी का छेत्र विभाजित है किसमें तमिलनाडू, केरल और आंदर प्रदेश में किसमें है इस तरह से पीछे साईयां से अंदर प्रदेश, तमिलनाडू और केरल में करनाटक तो यहां तक चला जाता वहां तक नहीं गया तो पुदुचेरी का छेत्र तमिलनाडू, केरल, अंदर प्रदेश राजियों में विभाजित है पुदुचेरी 1954 में फ्रांस की आधिन था, पुदुचेरी जिला और कारीकल जिला तमिलनाडू में इस्ते था और माहे जो है वो केरल में इस्ते था और यह नम आंधर प्रदेश में इस्ते था तो तीन में है न यह कुश्चन नमबर बारे पर आजाईए नमबर की तकत्नों पर विचार करना है दो स्टेटमेंट है बताना है कि रमेंसे कौन सा करेक्ट होगा लगू हिमाले की ढाल पर छोटे छोटे खास के मैदन पाए जाते हैं जिनें कश्मीर में मर्ग कहा जाता है जैसे सोन मर्ग, गुल मर्ग, अधी उत्राखंड में इन घास के मैदनों को बुग्याल या पयार कहा जाता है उत्राखंड में इन मैदनों को बुग्याल या पयार कहा जाता है करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहां पर यह तो देखिए लगू हिमाले को मध हिमाले भी कहा जाता है इसका वेस्तार जो है वो ब्रध्हमाले के दक्ष्ण में है इत तीनों पर चर्चा हो चुकी है सबसे उपर ब्रध्हमाले बीच में adjustment क्षिण में है सबसे नीचे सिवालिक श्रेणिया और इनके एक एक दो दो तीन तीन नाम है देखें लगू हिमाले के ढाल पर छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं जिन्हें कस्मीर में मर्ग कहते हैं जैसे सोन मर्ग, गुल मर्ग, आदी और उत्रा खंड में इन घास के मैदानों को बुग्याल या पैयार कहा जाता है QSD no.13 है, बरेल परवतस्रेनी इन में से किस राज में इस्थित नहीं है जैसम में है नाग लैंड में है लेकिन तरपूरा में नहीं है तो बरेल परवत्सरणी जो है त्रपुरा में इस्थित नहीं है, बरेल परवत्सरणी असम, मनिपुर और नागा लंड में है Question number 14 है, नमलकेद में से कौन सी पहाड़ी अर्नाचल प्रदेष और मेमार की सीमा बनाती है? कौन सी पहाड़ी है जो अनाचल प्रदेश और मेमार की सीमा बनाती है पटकाई बुम कौन सी है पटकाई बुम तो पटकाई बुम जो है वो अनाचल प्रदेश और मेमार की सीमा बनाती है इसको याद रखिएगा question number 15 पर आजाईए नमलखित कत्नों पर विचार करें दो statement यहां पर बताना की कौन सा correct होगा सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में इस्तित है और मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में परशिद है सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में इस्तित है और मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में परशिद है यह दोनों के दोने statement correct है इसका उत्तर है option number C तो देखिए सांगला घाटी हिमाचल परदेस में स्थित है इसे वास्पा घाटी के नाम से भी जाना जाता है और मालना घाटी हिमाचल परदेस में चोटा यूनान के रूप में पुरशिद है तो ती प्रकती से ये 15 प्रश्णों का अच्छे सा रिविजन बताएगा 15 में से क्या किसी के 15 आये इस पूरी की पूरी टेस्स सीरीज की प्रेलिष्ट बना रखिये बहाँ पर आप टेस्ट नमबर बन से लेकर 63 या 64 जो भी ये टेस्ट रहता बहां तक पहुंच सकते हो देखें लोगडाउन जो है वो धीरे धीरे अन्लॉक हो रहा है तो आठ थारिक से बहुत सारी चीज़े रियोपन हो रही है हो सकता है कि जल्दी से जल्दी एक्जाम UPSC सिविल सेवा का भी हो जाए और ये PCS की सेवा के भी हो जाए उत्तर प्रदेश का तो धील ना दें अच्छे सा अपना प्रपरेशन करते रहें इस्टडी करते रहें और करेंट अफेर्स को भूलना मत साथ साथ उसकी भी जो है जुड़े रहना चलिए धन्यवाद